रसायनिक खाद वा जैविक खाद दुतिय विश्युयुद के बाद पस्चिमी देशों के हतियार और विशाक्त रसायन बनाने वाले कार खाने बंध होने के कगार पर पहुँच गए थे जिसके कारण पस्चिमी देशों को काफी आर्थिक नुकसान हो रहा था इन देशों ने इस आर्थिक संकट से बचने के लिए एक योजना के तहट उन कारखानों में रसायने खाद तथा कीट नाशक बनाना शुरू कर दिया इन रसायने खादों वा कीट नाशकों के द्वारा क्रिशी उत्पादन को बढ़ाने की बात कर हरित क्रांती नाम का एक छद मजाल बुना भूले भाले किसान अधिक उत्पादन के लालच में फस कर रसायने खाद वा कीट नाशकों का प्रियोग करने लगे बैलों की जगा ट्रैक्टर से जुताई होने लगी शुरुवात में कम रसायने खादों के प्रियोग से अधिक उत्पादन हुआ धीरे धीरे रसायने खादों के प्रियोग के कारण भूमी की उर्वरा शक्ति छीन होने लगी जिसकी वजह से उत्पादन घटने लगा, तथा फसले कमजोर होने लगी फसलों के कमजोर होने के कारण उनमें रोग वा कीट लगने लगी रोग वा कीटों से फसल की सुरक्षा के लिए और अधिक कीट नाशकों का प्रियोग होने लगा एक तरफ ज्यादा उत्पादन के लिए अधिक रासाइने का खादों का प्रियोग होने लगा वहीं दूसरी तरफ फसलों को रोग वा कीटों से बचाने के लिए अधिक विशाखत कीट नाशकों का प्रियोग बढ़ गया जिसके कारण उत्पादन लागत बढ़ी और किसान को लाब कम होने लगा बलकि छोटे किसान कर्ज में डूबने लगे धीरे धीरे भूमी की उर्वरा शक्ति क्षेन होने से भूमी बंजर होने लगी रसायनिक खाद वा कीट नाशकों के कारण खादान भी विशाक्त हो गए तथा जलवाईयू भी प्रदुशित हो गई जिसके कारण मानव पशुपक्षियों के स्वास्थे पर प्रतिकूल प्रभाव बढ़ा जिसका परिणाम आपकी सामने है मानव स्वास्थे पर रसायनिक खादों के पढ़ने वाले प्रभाव को आप ऐसी समझें जब किसान फसल में रसायनिक खाद डालता है तो रसायनिक खाद में उपस्थित विशाक्त रसायन जल में घुल कर सबसे पहले जल को प्रदुशित कर भूमी के अंदर उपस्थित केचुए वा सूक्ष्म जिवाणूं को मार देता है ये बात सभे किसान अच्छी तरह से जानते हैं कि केचुए वा अन्य सूक्ष्म जिवाणूं भूमी की उर्वरा शक्ती को बढ़ाने के लिए अति आवश्यक होते हैं विशाक्त रसायन के कारण इनकी मृत्यू हो जाने से भूमी की उर्वरा शक्ती नश्ट हो जाती है तथा भूमी कठोर होकर बंजर होने लगती है या अन्य पशुईने खाते हैं, तो ये विशाक्त रसायन मानव स्वास्थे पर बहुत ही बुरा प्रभाव डालते हैं, तथा मनुष्य के अंदर तरहां-तरहां के रोग उत्पन करते हैं। जब हम जैवे खाद का प्रियोग भूमी पर करते हैं, तो जैवे खाद पानी में मिलकर पानी को प्रदुशित नहीं करती। बना रहता है और फसले मजबूत होती हैं। फसलों को रोग एवं कीटों से बचाया जा सकता है। गौमूत्र एवं अन्य प्राकरति कौशदियों के मिश्रण के छिड़काव से फसलों का कम लागत में बचाव हो जाता है। तथा वातावरण पर भी कोई दुश्परभाव नहीं पड़ता। यहां हम आपको तालिकाबत तरीके से दूनों का कम लागत में बचाव हो जाता है।